नेक्स्ट टॉपिक क्या आ जाएगा? जड़त्व आघूर्ण। दो चार लाइन है। देखो रेखीय गति में क्या होता है, देखो पहले तो रेखीय गति में जड़त्व का माप बताओ कौन होता है? जड़त्व का माप कौन होता है? द्रव्यमान। ये आपको याद रखना है। रेखीय गति करते हुए पिंडों में और घूर्णन गति करते हुए पिंडों में अंतर है थोड़ा सा। रेखीय गति करते हुए पिंडों के अंदर, रेखीय गति के अंदर गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है एक बटा दो एम we square. अब इसी से हम किसके लिए सूत्र निकालेंगे? घूर्णी गति के लिए। ये कौन सी गति के लिए है? रेखीय गति के लिए। घूर्णी गति करते हुए पिंडों की गतिज ऊर्जा का सूत्र निकालें तो गतिज ऊर्जा के सूत्र के अंदर ही बीच में एक टर्म आएगी जिसको कहेंगे जड़त्व आघूर्ण। समझ में आया? अब पहले तो इतना ध्यान रखना चाहिए कि जो काम रेखीय गति में किसका है? द्रव्यमान का, वही काम को, कोणीय गति या कौन सी गति? घूर्णी गति में किसका है? जड़त्व आघूर्ण का। समझ में आया? सर घूर्णी गति क्या होगी? मान लीजिए कोई पंखा चल रहा है, ठीक है, और पंखे का यदि जड़त्व आघूर्ण ज्यादा होगा तो पंखा लाइट चली जाने के बाद आराम से रुकेगा। नहीं आया समझ में? यदि उसका क्या ज्यादा है तो जड़त्व आघूर्ण। कोई मोटरसाइकिल स्टैंड पे लगी हुई है और आगे वाले पहिए को बच्चे घुमा घुमा खूब खेलते हैं, अगर मोटरसाइकिल के पहिए का जड़त्व आघूर्ण ज्यादा है तो वो देर में रुकेगा। वैसे ही जैसे ट्रक का जड़त्व, ट्रक का जड़त्व ज्यादा होता है, ट्रक का क्या ज्यादा होता है? जड़त्व। किसके कंपैरिजन में? कार के कंपैरिजन में। इसीलिए यदि दोनों को सेम स्पीड से दौड़ा दिया जाए और रोकने की कोशिश करोगे तो ज्यादा तोड़ फोड़ करके कौन रुकेगा? ट्रक, क्योंकि वो रुकना नहीं चाहता, उसका जड़त्व ज्यादा है क्योंकि उसका द्रव्यमान ज्यादा है। तो रेखीय गति में जड़त्व किसका ज्यादा है किसका कम है उसका पता लगाया जाता है वस्तु के द्रव्यमान से। लेकिन कोणीय गति में किसका जड़त्व ज्यादा है किसका जड़त्व कम है, कौन वस्तु लगातार घूमती ही रहेगी, कौन वस्तु जल्दी से रोकने से ही रुक जाएगी, उसका पता लगाते हैं किससे? जड़त्व आघूर्ण से। समझ में आई बात? हम क्या कर रहे हैं, एक बड़ा सा पिंड ले रहे हैं, कुछ भी नहीं है, ये एक बहुत बड़ा पिंड है और पिंड में छोटे छोटे कण हैं, कोई M1 कण हो गया, M2 हो गया, M3 हो गया, और ये है इसकी घूर्णी अक्ष और इसकी दूरी कितनी है यहां से R1, इसकी दूरी कितनी है R2, इसकी दूरी कितनी है 3। ये सब वर्ताकार पथों के अंदर क्या करते हैं? चक्कर, क्योंकि ये पूरी की पूरी वस्तु इस अक्ष के सापेक्ष ओमेगा कोणीय वेग से क्या कर रही है? घूर्णी गति कर रही है। कौन सी गति कर रही है? अब आपको एक चीज याद रखनी चाहिए, कोई भी कण हो उसका सबका ओमेगा सेम रहेगा।
क्योंकि ये सब एक ही वस्तु पर है। नहीं आ रहा समझ में? कोई साइकिल का पहिया घूम रहा है, साइकिल के पहिए के किसी भी बिंदु पर कोई कण उठा लीजिए, साइकिल के पहिए का जो कोणीय वेग होगा वही उस बिंदु का कोणीय वेग होगा और उस जगह पर सभी जगह सेम होगा। सर कौन सा वेग बदलता है? रेखीय वेग बदलता है। इधर देखो ध्यान से, स्केल है, ये स्केल, स्केल का यहाँ कील लगा दो और ये स्केल है ना ऐसे चक्कर काट रहा है ऐसे। इस बिंदु का जब आप रेखीय वेग निकालने की कोशिश करोगे ना, तो इस बिंदु का रेखीय वेग हम निकालते हैं v1 और v1 बराबर आएगा ओमेगा इंटू आर वन। इस बिंदु का रेखीय वेग निकालोगे ना तो यहाँ की त्रिज्या तो थी आर वन और यहाँ की त्रिज्या कितनी है आर टू. अब इसका रेखीय वेग आएगा we to बराबर ओमेगा इंटू आर टू. बताओ are to ज्यादा आएगा आर वन ज्यादा है? Are to ज्यादा है तो we to ज्यादा आएगा। कौन बदलता है, रेखीय वेग का कोणीय वेग? रेखीय वेग। रेखीय वेग वस्तु के ऊपर किस स्थिति पर कण है उसकी स्थिति पर डिपेंड करता है। आप ये अक्ष ले लो, ये घूर्णी अक्ष है, इसके जितना पास में कोई बिंदु होगा ना उसका रेखीय वेग उतना ही क्या होगा, कम होगा। देखो नहीं आ रही बात समझ में, क्योंकि ओमेगा की वैल्यू क्या है, कम है, सॉरी ओमेगा सबके लिए सेम है, लेकिन एक चीज ध्यान रखिए, ओमेगा को कांस्टेंट रखते हुए देखो इसको, v बराबर क्या होता है ओमेगा इंटू ओमेगा आर, तो v को देखना है और ओमेगा को कांस्टेंट रखना है। अब अगर r कम हो जाएगा तो कौन बढ़ जाएगा, देखो ध्यान से, v बढ़ जाएगा। क्यों नहीं यही बात समझ में, ओमेगा रखोगे, ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा v अपॉन आर. अब ओमेगा चेंज होना नहीं चाहिए, समझ में आ रहा है? ओमेगा 10 था, 10 ही रहना चाहिए। कौन घट गया, अब त्रिज्या घट गई, त्रिज्या घट गई, त्रिज्या घट गई तो ओमेगा का मान तो बढ़ जाएगा और ये बढ़ना नहीं चाहिए, समझ में आया? तो त्रिज्या घट गई, ओमेगा बदलना नहीं चाहिए, तो त्रिज्या घटते कोण भी बढ़ जाएगा, वेग भी बढ़ जाएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? ओमेगा सभी जगह क्या रहता है, कांस्टेंट। तो जैसे जैसे आप छोटी त्रिज्या के वर्त में आते जाओगे ना, इसके वेग की वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। छोटा जितना जितना पास में आते जाओगे उसका रेखीय वेग बढ़ता जाएगा, क्योंकि ओमेगा चेंज नहीं करना है। देखो ओमेगा का फॉर्मूला देखो, ओमेगा बराबर वी अपॉन आर. आप छोटी छोटी त्रिज्या को जितना कम करोगे उतना ये बढ़ेगा, लेकिन ये बढ़ाना नहीं है, तो इसको नहीं बढ़ाने के चक्कर में इसको बढ़ा देंगे, नहीं बात समझ में, तो ये बढ़ जाता है। क्लियर है? तो ये ध्यान रखनी है अपने को वैल्यू। अपने को इतना समझ लीजिए कि ये सारे कण हो गए, इनका सबका कणों के गतिज ऊर्जाओं का योग। अब सबका ना आप अलग अलग ले लो, इसका वेग कितना ले लो आप v1, इसका वेग कितना ले लो वी थ्री है ये, ये कौन है? We to. ये सब रेखीय वेग है। आप है ना इनकी गतिज ऊर्जाओं का योग लिखेंगे हम। क्या इन सभी पिंडों की गतिज ऊर्जा, सभी कणों की गतिज ऊर्जाओं का योग इस पूरे पिंड की गतिज ऊर्जा के बराबर आएगा? तो ये के कौन है? संपूर्ण पिंड की गतिज ऊर्जा। समझ में आया? संपूर्ण पिंड की गतिज ऊर्जा है ये। और ये वैल्यू आ जाएगी के बराबर, देखो पहले कण की गतिज ऊर्जा बताओ, एक बटा दो M one V one square plus दूसरे की बताओ एक बटा दो एम टू वी टू का स्क्वायर, ये चलता रहेगा ऐसे। अब अपने को क्या करना है, सारी वैल्यूज देखो अलग अलग वेलोसिटी के साथ में पुट करनी है। वी वन बराबर ओमेगा आर वन आएगा, क्योंकि ओमेगा को चेंज नहीं करना है। इस इस पिंड पर उपस्थित सभी कणों का ओमेगा क्या रहेगा? सेम, क्योंकि एक ही कण पर है, एक ही पिंड पर है, सॉरी। We to बराबर आ जाएगा ओमेगा are to, ये पुट करना है वैल्यू, अभी हमने वैसे निकाल दिया था ये, लेकिन देखिए ध्यान से वैल्यू क्या आएंगी, जोड़ दो इनको, है ना। के की वैल्यू आ जाएगी एक बटा दो एम वन और वी वन की जगह क्या पुट करोगे? ओमेगा, तो ओमेगा का स्क्वायर आर वन, एक बटा दो एम टू ओमेगा का स्क्वायर are to, और यहाँ जुड़ेगा एक बटा दो एम थ्री ओमेगा का स्क्वायर आर थ्री, ये चलता रहेगा आगे। अब अपने को टोटल करना है, देखो इसमें क्या कॉमन आएगा, एक बटा दो कॉमन आएगा, प्लस के साथ के साथ ओमेगा कॉमन आएगा सब जगह से, तो एक बटा दो ओमेगा स्क्वायर, अंदर बच जाएगा अपने पास में एम वन, अंदर बचेगा कौन? एम वन आर वन, समझ में आ रही बात? ये बचेगा एम वन आर वन का स्क्वायर। अच्छा इसका स्क्वायर करो भाई, दोनों का होगा, गड़बड़ हो गई ना थोड़ी सी। वी वन का स्क्वायर करोगे तो ओमेगा का स्क्वायर भी आएगा और आर वन का, या आर वन का स्क्वायर करो रह गया ये तो, समझ में आया ना ये? तो यहाँ देखो M one R one square और आगे आ जाएगा M two R two square, जोड़ देंगे इसको ऐसे कैसे, और इस वाली सारी टर्म को उठाकर क्या लिख देंगे, सिग्मा आई बराबर एक से लेकर के सिग्मा एन तक, और ये आ जाएगा एम आई आर आई का स्क्वायर, ठीक है। और इसी टर्म को क्या कहते हैं भाई, अब गतिज ऊर्जा आ गई देखो मेरे पास में एक बटा दो ओमेगा स्क्वायर, और इसी टर्म को कहते हैं आई। अरे समझ में आया? और आई कौन होता है? जड़त्व आघूर्ण। तो मेरे पास में फॉर्मूला आ जाएगा देखो एक बटा दो ओमेगा स्क्वायर आई। इसको इस तरह से नहीं याद करते, थोड़ा सा याद करने में आसान रहता है, एक बटा दो आई ओमेगा स्क्वायर, इस तरह से बोल देते हैं। ओमेगा आई को कहाँ लगा लेते हैं पहले, क्यों? क्योंकि देखो सिमिलरिटी मेंटेन होगी। ये कौन सी गति में गति, जो कौन से प्रकार की गति में गतिज ऊर्जा है ये ये घूर्णी गति में है, ध्यान रखना।
समझ में आया? ये हमने कौन सी गति लेकर के चले थे डायग्राम में? घूर्णी गति। अब मैं इसी गति, इसको देखो रेखीय गति के लिए सूत्र लिखो आप, एक बटा दो एम वी स्क्वायर। ध्यान से देखो, रेखीय गति के अंदर वेग होता है केवल, और घूर्णी गति में कौन होता है? कोणीय वेग। इतना ही डिफरेंस है बस। यहाँ रेखीय वेग तो यहाँ कौन सा वेग? कोणीय वेग। बोलो यहाँ द्रव्यमान और यहाँ कौन? जड़त्व आघूर्ण। इसीलिए तो मैं कह रहा था आपको कि रेखीय गति में जो काम द्रव्यमान करता है, कोणीय गति में वही काम जड़त्व आघूर्ण करता है। समझ में आया? द्रव्यमान तो वो होता है जो वस्तु स्थिर है तो स्थिर रखेगा उसको, और गतिशील है तो गतिशील। हालांकि इसको जड़त्व कहते हैं, लेकिन जड़त्व किसके कारण आता है? द्रव्यमान के कारण। जड़त्व की माप कौन है? द्रव्यमान। लेकिन घूर्णी गति में जड़त्व की माप कौन है? जड़त्व आघूर्ण। रेखीय गति में कौन है? द्रव्यमान। ये आपको वैसे भी क्लियर हो रहा है, समझ में आया? तो फाइनली अपने पास में आई का फॉर्मूला क्या आया बताओ आप। आई का फॉर्मूला आ जाता है आई बराबर सिग्मा एम आई आर आई का स्क्वायर। और यहां अगर कोई एक ही कण के लिए पूछे तो सिग्मा हटा दे ना, समझ में आ रहा है? ये आपका हो गया कौन? जड़त्व आघूर्ण। अब जड़त्व आघूर्ण डिपेंड करता है अक्ष के ऊपर, आप किस अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण निकालना चाहते हैं उस अक्ष पर डिपेंड करता है। मैं क्या कर रहा हूं देखिए, ये बोर्ड के अंदर ही है ऐसे एक लाइन, ये अक्ष है, घूर्णी अक्ष, और एक बिंदु द्रव्यमान, बहुत छोटा सा द्रव्यमान है ये, एम वन द्रव्यमान है ये, और इस अक्ष से कितनी दूरी पर चक्कर लगा रहा है? आर वन दूरी पर। इस अक्ष के, ये अक्ष बोर्ड में है, इस इसके अभी ये देखो, ये अक्ष भी बोर्ड में है और ये कण भी किसमें? अब ये बोर्ड के पीछे घूमकर ऐसे एक चक्कर, आधा चक्कर लगा के आएगा, फिर आधा पूरा हो जाएगा तो आधा इधर लगाएगा, यानी आधा चक्कर आपकी तरफ और आधा चक्कर बोर्ड के पीछे की तरफ, ऐसे चक्कर लगा रहा है ये कण। कुछ समझ में आ रहा है? रैंडमली आपको कोई पूछ दे कि इस कण का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करो, कैसे करोगे? आपको सर घूर्णी गति हो तो रही है, घूर्णी गति नहीं हो रही क्या? ये पिंड इस अक्ष के चारों तरफ घूर्णी गति नहीं कर रहा है? कर रहा है, तो कैसे निकालोगे? घूर्णी अक्ष से लंबवत दूरी ढूंढो कहां है, कितनी है, उस पिंड का द्रव्यमान ढूंढो जो गति कर रहा है, कितना है, और कुछ नहीं करना, आई का फॉर्मूला होता है एम आर स्क्वायर, बस खत्म। एम वन की जगह एम वन कर दो और आर वन की जगह आर वन कर दो। ये इस पिंड का क्या है? जड़त्व आघूर्ण। सर इसमें पांच सात और होते तो सबका निकाल देते हैं कि इधर होता है यहाँ पर are to पर एम टू कर देते इसको जोड़कर। समझ में आई बात? इस तरह से क्या निकाला जाता है? जड़त्व आघूर्ण निकाला जाता है। अक्ष पे डिपेंड करता है ये। अब अक्ष पे डिपेंड कैसे करेगा, थोड़ा सा आप है ना इसको देखो कि अक्ष पे कैसे डिपेंड करता है। मैं है ना देखो ध्यान से देखना, ये एक मैंने निर्देश तंत्र बनाया है, ये एक्स एक्सिस है, ये कौन सा एक्सिस है? जेड एक्सिस है, ये कौन सा एक्सिस है? मैं एक छोटा सा बिंदु द्रव्यमान ले रहा हूं यहां पर, क्या लग रहा है आपको निर्देशांक क्या होने चाहिए? तीन कोमा एक का एक कोमा तीन है ना, मैं मेरी मर्जी से ले रहा हूं। तीन कोमा एक लिखूंगा एक कोमा तीन, तीन कोमा एक, एक्स ज्यादा दिख रहा है, वाई कम दिख रहा है, तो मैंने इसके द्रव्यमान मेरी मर्जी से ही लिया, ऐसा कोई वो नहीं है। कितने द्रव्यमान निर्देशांक है? तीन कोमा एक, और बहुत छोटा सा द्रव्यमान है, द्रव्यमान की वैल्यू कितनी है? एम वन। समझ में आ रहा है? अब मैं आपको ये पूछना चाह रहा हूं कि आप एक्स अक्ष के सापेक्ष इसका द्रव जो वो निकाल के दिखाओ, जड़त्व आघूर्ण बताओ। इस बिंदु पर निर्देशांक, इस निर्देशांक पर यह एम वन द्रव्यमान रखा हुआ है और ये चक्कर लगाता है, ऐसे भी चक्कर लगाता है ये। अगर एक्स अक्ष के सापेक्ष पूछोगे तो ऐसे ही लगा रहा होगा, और वाई के सापेक्ष पूछोगे तो ऐसे लगा रहा होगा। वाई बीच में है, वाई के चारों तरफ ऐसे चक्कर लगाएगा ये। बताओ कौन सा अक्ष के परितः घूम रहा है? वाई अक्ष के परितः। और अगर ऐसे है, ऐसे चक्कर लगा रहा है तो कभी इसके नीचे जाता है फिर ऊपर आता है, फिर नीचे जाता है फिर ऊपर जाता है। कौन से अक्ष के परितः चक्कर लगा? तो जिस अक्ष के परितः चक्कर लगाते हैं ना उसी अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं। लेकिन मैं आपसे पूछना ये चाह रहा हूं कि दोनों के लिए निकालो आप। अब आप मेरे को आई एक्स की वैल्यू लिख करके दिखाओ। आई एक्स का मतलब है एक्स अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण। अब एक्स अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण का फॉर्मूला यही होता है। जड़त्व आघूर्ण का फॉर्मूला होता है आई बराबर एम आर स्क्वायर। अगर केवल एक द्रव्यमान है तो एम आर स्क्वायर, और बहुत सारे हैं तो क्या लगा देना इसके, सिग्मा लगा देना। समझ में आ रहा है? आप देखो इसका निकाल करके दिखाओ। द्रव्यमान तो मैं लिख देता हूं, चलो एम वन की जगह क्या मान लेता हूं मैं, एम, द्रव्यमान हो गया एम। अब आप एक्स अक्ष के सापेक्ष डिस्टेंस बताओ, एक, समझ में आया? यहां से कितनी दूरी पर है? अब देखो ये ऐसे चक्कर लगाएगा तो बोलो इस वर्ताकार पथ में चक्कर लगाएगा, तो इस वर्ताकार पथ में चक्कर लगाएगा तो इसके वर्तीय पथ की त्रिज्या कितनी हुई, एक, तो या एक का स्क्वायर करना पड़ेगा आप। समझ में आया? ये तो आई एक्स है, एक्स अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण। ऐसे ही आप मेरे को ए आई वाई निकाल के दिखाओ, वाई अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण, तो यह आ जाएगा एम और मल्टीप्लाई करोगे तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर बराबर आ जाएगा नाइन एम। तो डिफरेंस है दोनों में, अलग अलग होता है, ध्यान रखें। सर ये बराबर कब होगा? जब ये मध्य बिंदु पर हो। यहां पर कर लो एक कोमा एक पर, ये एक्स अक्ष से भी उतनी दूरी पर है और वाई अक्ष से भी उतनी दूरी पर है, नहीं है तो ये बराबर आ जाएगा। लेकिन है तो दोनों अलग अलग चीज, न्यूमेरिकल इनका आंकिक मान ही तो बराबर आ रहा है, लेकिन ये चीजें दोनों अलग अलग हैं। ये एक्स अक्ष के अनुदिश निकाला है, सापेक्ष निकाला है, और ये वाई अक्ष के परितः या सापेक्ष निकाला। समझ में आया? अब मैं कुछ फॉर्मूले लिखवाऊंगा आप, स्टैंडर्ड है, डेरिवेशन इनके आपके सिलेबस में नहीं है। पहले इलेवेंथ क्लास की बुक में ये डेरिवेशन हुआ करते थे, बंद हो गए, एनसीईआरटी में नहीं है तो मैं भी आपको नहीं करवा रहा हूं। हालांकि ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, तीन चार चीजें। अब मैं पहले तो आपको एक अक्ष बताता हूं जिसको कहते हैं ज्यामितीय अक्ष। इसका मतलब समझो, कौन सी अक्ष? ज्यामितीय अक्ष। इसका मतलब बता दो मेरे को, किसी को पता हो तो। किसी वस्तु में या किसी आकृति में ज्यामितीय अक्ष किसको कहते हैं बताओ। अब मैं एक वृत्त बना रहा हूं, ध्यान से देखना। ये एक, ये एक वृत्ताकार पथ में गति हो रही है किसी पिंड की, इसका ज्यामितीय अक्ष कहलाता है। इसके केंद्र से गुजरने वाला ये अक्ष कौन सा अक्ष कहलाता है? ये ज्यामितीय अक्ष। नहीं है ये बात समझ में? एक वृत्त है, वृत्त का ज्यामितीय अक्ष क्या होगा? वृत्त के लंबवत होना चाहिए, वो वृत्त के क्या होना चाहिए? लंबवत। मान लीजिए हथेली पे मैंने एक वृत्त बनाया है ऐसे, हथेली पे क्या बना रखा है? वृत्त। आपसे पूछे कि इस वृत्त का ज्यामितीय केंद्र बताओ, तो हथेली के बीच में जो इसका कौन कौन है केंद्र, उस केंद्र से गुजरती हुई ऐसी रेखा जो हथेली में से ऐसे ऐसे निकले और ऊपर की तरफ जाए, वो वाली रेखा इसका कौन सा अक्ष होगी? ज्यामितीय अक्ष। समझिए इस चीज को। और भी बहुत सारे अक्ष बना सकते हैं इसमें हम। क्लियर है? तो मैं डायग्राम के अंदर रिप्रेजेंट करूंगा ये चीजें। अब आपको है ना नेक्स्ट देखना है, डायग्राम के अंदर देखो आप, ये मैंने क्या किया है, एक एक मैंने ये वृत्ताकार पथ देखो, इसको कहते हैं क्या है? वलय कहते हैं। क्या कहते हैं? वलय। वलय को इंग्लिश में बोलते हैं रिंग। हम अलग अलग आकृतियों का क्या पढ़ेंगे? जड़त्व आघूर्ण। जड़त्व आघूर्ण देखो मैंने वलय, वलय जो हम पहनते हैं ना, हाथ में कड़ा पहनते हैं, वो कड़ा किस कौन सी आकार का होता है? वलय, उसको वलय कहते हैं। रिंग होती है वो एक तरह से, physics के हिसाब से उसका नाम क्या है? रिंग। हाथ में चूड़ी पहनते हैं वो भी कैसे, कौन क्या होती है वो? वलय होती है। वलय में क्या होता है, बीच में से खाली होता है। नहीं बात समझ में? एक रुपए के सिक्के में वलय नहीं होती, उसको क्या कहते हैं? डिस्क कहते हैं। क्या कहते हैं? डिस्क। ये आकृति है, धीरे धीरे आपको समझ में आएंगी। मैंने ये क्या बनाई है? एक वलय बनाई है। क्या बनाई है? वलय। अब आप मेरे को एक बात बताओ, ये एक्स अक्ष है क्या? ये एक्स अक्ष, और ये कौन सा है? वाई अक्ष, और ये कौन सा अक्ष दिख रहा है आपको? आप में से मेरे को ये कौन बता सकता है कि कौन कौन से अक्ष इस वलय की व्यास की तरह काम कर रहे हैं या व्यास पर हैं? बताओ कौन से अक्ष इस वलय की व्यास के अंदर है, और इसको मूल बिंदु मान लो, और ये वृत्त का केंद्र है। ये वृत्त का कौन है? वृत्त का केंद्र, और वही कौन सा बिंदु है? मूल बिंदु। तो आ गई बात समझ में? अब आप बताओ कौन सा अक्ष तो ज्यामितीय अक्ष है और कौन सा अक्ष व्यास है?
इस डायग्राम का मतलब समझते हो आप? इसका मतलब ये होता है कि एक सिरा तो बोर्ड में है और एक सिरा बोर्ड से बाहर, ऐसे है ये, ये वृत्त ऐसे है और इस वृत्त के अंदर ऊपर की तरफ अक्ष जा रही है, कौन सी? वाई केंद्र से गुजर गई, तो यही तो कौन सी अक्ष है? ज्यामितीय अक्ष। और एक केंद्र से ऐसे गुजरी इधर व्यास, तो पीछे भी जा रही होगी, और एक सामने गुजरी आपकी तरफ, वो भी व्यास। वृत्त के अंदर सारे ही व्यास होते हैं, ये ये सब व्यास नहीं होते जो केंद्र से गुजरते हैं। तो दो अक्ष जो है ना वो व्यास की तरह काम कर रहे हैं, ध्यान से देखो, नहीं आया समझ में? कौन कौन सी अक्ष व्यास की तरह काम कर रही है? एक तो आई एक्स अक्ष और दूसरी जेड अक्ष, और वाई कौन सी अक्ष है? ज्यामितीय अक्ष। तो मैं जो है ज्यामितीय अक्ष के लिए लिखूंगा ये सारे फॉर्मूले, ठीक है। तो वलय जो होती है ना, वलय, वलय की ज्यामितीय अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण होता है I Z बराबर। अब इसमें से कौन सी अक्ष ज्यामितीय अक्ष है? वाई है ना, तो वाई कर देता हूं मैं। तो वाई अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण होता है एम आर स्क्वायर। सर ये एम क्या है? एम है इस वलय का द्रव्यमान, वलय का द्रव्यमान। अरे आ गई बात समझ में? एम कौन है? वलय का द्रव्यमान। और आर कौन है इस वलय की त्रिज्या। आर कौन है इस वलय की त्रिज्या। ये इसका जड़त्व आघूर्ण हो गया वलय का। कौन से अक्ष के सापेक्ष है ये? ज्यामितीय अक्ष के सापेक्ष। फिलहाल कौन सी अक्ष को ज्यामितीय अक्ष बना रखा है मैंने? वाई एक्सिस को, इसीलिए मैंने ये वाई के सापेक्ष लिखा है। समझ में आ रहा है? ऐसे ही चकती के लिए निकालते हैं। ये तो हो गई आपकी कौन? वलय। अब ऐसे ही किसके लिए निकालते हैं? चकती के लिए। चकती जो होती है ना, चकती, चकती को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डिस्क। चकती को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डिस्क। डिस्क जो है वो अंदर से सॉलिड होती है। इस तरह की कोई प्लेट है या किसी मोटाई की प्लेट है ऐसे, और ये सब कौन सा हिस्सा है इसका? ये सॉलिड है। ये ये अंदर से खोखली नहीं होती। एक रुपए का सिक्का वो क्या होता है अपने लिए? डिस्क होता है। अब बीचों बीच यहां पर मैंने एक बिंदु लिया है और एक अक्ष गुजारा, ये रहा, नहीं है बात समझ में? एक अक्ष ये गुजारा, ये रहा। अब इसको मैं दूसरे कलर से डिनोट कर देता हूं। कौन सा अक्ष है ये? ये कौन सा एक्सिस है? और एक एक्सिस हम यहां ले लेते हैं। ये कौन सा एक्सिस है? ये जेड भी देखो व्यास की तरह काम करेगा, व्यास नहीं है ये, नहीं है, तो ये भी डिस्क हुई। बस इतना, वलय में और डिस्क में इतना अंतर है, वलय अंदर से खाली होती है, डिस्क पूरी हुई भरी हुई होती है। अब यही देखो, बताओ ज्यामितीय अक्ष कौन सा अक्ष है? भाई ये ज्यामितीय अक्ष की तरह काम कर रहा है।
ज्यामितीय अक्ष जो इसके व्यास के लंबवत है। क्या ये व्यास के लंबवत नहीं है? ये व्यास है, व्यास के साथ कितना डिग्री कोण बनाती है? 90 डिग्री। क्या ये डिस्क के तल के लंबवत नहीं है? ये नाम लिखे हुए मिलेंगे आपको। चकती के तल के लंबवत अक्ष है ये, ये चकती है ऐसे, ये चकती का क्या हो गया? तल, इसके लंबवत पास हो गया ऐसे। समझ में आया? तो ये कौन सी अक्ष है? ज्यामितीय अक्ष। अब इसके सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण होता है, देखो आई जेड बराबर आता है, क्या लिखेंगे? एम आर स्क्वायर बटे दो। यहाँ एम कौन है? चकती का द्रव्यमान, और आर कौन है? चकती की त्रिज्या। समझ में आ गया? ये ये I Z आ गया। अब ये मत कर देना सर जेड का नाम चेंज करके, अरे जेड नहीं वाई आएगा भाई, बता ही नहीं रहे तुम, बैठे बैठे देख रहे हो। ये कौन सा अक्ष आएगा? ये वाई, वाई अक्ष को ही तो ज्यामितीय अक्ष बना रखा हमने, ठीक है। और मैं ना इनको वाई की बजाय जी लिखूंगा हमेशा, ज्योमेट्रिकल एक्सिस। ज्यामितीय अक्ष को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Geometrical axis. तो मैं लफड़ाई खत्म हो जाएगा, मैं क्या लिख दूंगा जी, और उसमें भी क्या लिख देता हूं मैं भाई, ये देखो वाई जो था इसको क्या लिख देते हैं हम जी। अरे समझ में आया? ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि एक्स अक्ष में लेना है कि वाई में लेना है या जेड में, आपको कुछ नहीं, आपको कौन सी अक्ष लेनी है? ज्यामितीय अक्ष। तो मैं जी लिख रहा हूं, ज्योमेट्रिकल एक्सिस। आ गई बात समझ में? अब क्या करो, देखो ध्यान से, ये किसके लिए हो गया? चकती के लिए। नेक्स्ट आ जाता है देखो इसमें, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट आ जाता है किसके लिए? खोखले बेलन के लिए। खोखले बेलन के लिए। खोखला बेलन पता है कैसा होता है? बहुत सारे कड़े ले आओ, दस कड़े ले आओ और दस कड़ों को एक दूसरे के ऊपर रखते जाओ, वो जो बनेगा क्या बनेगा? खोखला बेलन। नहीं यही बात समझ में? चूड़ियों का वो आता है डिब्बा, देखा है ना, चूड़ियां एक दूसरे के पीछे लगी हुई आती है, एक डिब्बा आता है, वो चूड़ियां जब ऐसे ऊपर के नीचे रख देते हैं तो वो क्या बनाती हैं? खोखला बेलन। खोखला बेलन ये नहीं कह सकते कि बहुत सारी वलों से मिलकर बना हुआ होता है। क्या खोखला बेलन बहुत सारी वलयों से मिलकर बना हुआ होता है? तो वलय मानकर जड़त्व आघूर्ण निकाल सकते हैं उसको। तो मैं क्या कर रहा हूं, खोखला बेलन देखो ये रहा, ये कौन है भाई? कोई बेलन है। समझ में आई बात? अब आप इस बेलन की मेरे को ज्यामितीय अक्ष बता दो किधर है, जो बेलन के केंद्र से गुजरेगी ना ये लाइन, ये बेलन का कौन सा अक्ष कहलाएगी? ज्यामितीय अक्ष। समझ में आया? ये कौन सा अक्ष है? ज्यामितीय अक्ष।
और ज्यामितीय अक्ष मान लीजिए पूरे बेलन का द्रव्यमान कितना है, कैपिटल एम, पूरे बेलन का द्रव्यमान है, वो एक रिंग का द्रव्यमान नहीं है, एक वलय का द्रव्यमान नहीं है। और इस बेलन की त्रिज्या कितनी है, आर। तो जो वलय का जड़त्व आघूर्ण होता था ना, वही किसका होगा, बेलन का। तो यहां आ जाएगा बेलन का जड़त्व आघूर्ण, खोखले बेलन का जी, जी यानी ज्योमेट्रिकल एक्सिस। ज्योमेट्रिकल एक्सिस कौन सी होती सर? ये डायग्राम ऐसे बना दिया आपने, अब ऐसे बना दे तो अब ज्योमेट्रिकल एक्सिस किधर होगी, बीच में से गुजरेगी इधर से। समझ में आ रहा है? इस अक्ष के सापेक्ष जो जड़त्व आघूर्ण होगा वो जी आई जी हो जाएगा, फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा। तो आई जी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एम आर स्क्वायर। ध्यान रखना आर बेलन की त्रिज्या और एम बेलन का द्रव्यमान। हम खोखले बेलन को यह लिख रहे हैं, खोखले बेलन को, इसको अनेक वलयों द्वारा बना हुआ माना जा सकता है, अनेक वलयों द्वारा बना हुआ बना हुआ माना जा सकता है, बना हुआ माना जा सकता है। तो ध्यान रखना खोखले बेलन का जड़त्व आघूर्ण वही होता है जो वलय का होता है। अब खोखले बेलन के बाद में इसमें ध्यान रखना, बस ये इस तरह का डायग्राम बनाना है, अंदर से क्या लगेगा फिर ये आपको अपने आप ही लग रहा है ना खाली, बस ये यहां यहां मटेरियल है और बाकी जगह पर मटेरियल नहीं है।
Yes sir.
क्लियर हो रहा है कुछ? बीच में से क्या हो गया, अब ये खाली हो गया। अब मैं लूंगा कौन सा सिलेंडर, सॉलिड। सॉलिड का मतलब ठोस बेलन। कितने नंबर है ये? चार नंबर है, तो लिख लेंगे यहां पर कौन सा बेलन। और ठोस बेलन में और खोखले बेलन में इतना ही अंतर है। कितना अंतर है कि वो अंदर से क्या होता था खाली, ये अंदर से क्या नहीं होता, खाली नहीं होता, सॉलिड होता है। बस ये, ये पूरा का पूरा भरा हुआ है यार। आ रही के बात समझ में? अब ये बेलनाकार आकृति बना रखी है मैंने, ध्यान रखना। और ये पूरा भरा हुआ है यहां से, और ये भी पूरा क्या है, भरा हुआ है। आ गई बात समझ में? और इधर से एक लाइन पास करो, ये कौन सी लाइन है, ज्यामितीय अक्ष। और मैं कह देता हूं बेलन का द्रव्यमान कितना है, एम, त्रिज्या कितनी है, आर, वही आएगा। देखो आई जी, आई जी मतलब geometrical axis, M R square बटे दो, वही फॉर्मूला है सेम।